हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 24 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of voices and politics. तो देखिए, सबसे पहली बात, दोनों ही सोच के कार्ड्स हैं और ये दोनों ही कार्ड्स किसी लेवल पे किसी तरीके की मैनिपुलेशन की बात करते हैं, पॉलिटिक्स की बात करते हैं, अनफेयर एनर्जीज़ की बात करते हैं, इनजस्टिस की बात करते हैं। और यहाँ पे इन सब चीज़ों को सुन के Aries आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि टैरो गाइडेंस के लिए होता है। इस रीडिंग से गाइडेंस लेके आप चीज़ों को बेटर भी कर सकते हैं। और देखिए, यहाँ पे गाइडेंस आप लोगों के लिए यही होगी कि इस वीक आपने ब्लाइंडली किसी को भी ट्रस्ट नहीं करना, आपने अलर्ट रहना है, कॉशियस रहना है। कोई भी काम आप करने जा रहे हैं, आप अच्छे से सोच लें, आप अच्छे से समझ लें। जब तक आप 100% श्योर नहीं हैं आप आगे ना बढ़ें, और ज़रूरत पड़े तो किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से आप बात कर लें, डिस्कस कर लें। क्योंकि देखिए, इस कार्ड को आप देख पा रहे होंगे, इसमें एक फिगर या फिर एक चेहरे के ऊपर मास्क लगा हुआ है। और इस कार्ड का मतलब यही होता है कि जो भी चीज़ को आप देख रहे हैं कहीं वो रियल नहीं है, उसके पीछे कुछ और है, अगेन जिसको आप नहीं देख पा रहे हैं। यहाँ पे कुछ लोगों के लिए कोई इंसान हो सकता है या फिर इन जनरल लोग हो सकते हैं जिनकी रियल इंटेंशंस, रियल मकसद को आप नहीं देख पा रहे हैं। कुछ लोगों के लिए सिचुएशन हो सकती है अगेन जिसको आप रियलिटी में नहीं देख पा रहे हैं या रियलिटी को नहीं देख पा रहे हैं। और देखिए, जब ऐसा होता है तो हमारे डिसीजंस, हमारे चॉइसेस रॉन्ग हो जाते हैं और फिर हम परेशान होते हैं। तो नटशल में आप जो भी करें बहुत सोच समझ के करें, क्योंकि देखिए यहाँ पे फाइव ऑफ वॉइसेस का भी कार्ड कहीं पॉलिटिक्स की ही बात करता है। इनफैक्ट दोनों ही कार्ड्स कहीं सिमिलर सी एनर्जीज की बात करते हैं। तो थोड़ा सा इन जनरल या फिर अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप अगेन मैं कहूँगी कॉशियस रहें, अलर्ट रहें।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of emotions and inner voice. तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में आप लोगों के लिए दोनों ही कार्ड्स कहीं अनफेयर एनर्जीज की बात करते थे और यहाँ पे पर्सनल फ्रंट में दोनों ही कार्ड्स कहीं चीज़ों से किसी लेवल पे विड्रॉ करने की बात करते हैं, कहीं पैसिव एनर्जीज की बात करते हैं, कहीं अगेन चीज़ों को लेकर बैक सीट में रहने की बात करते हैं। तो सबसे पहले देखिए फोर ऑफ इमोशंस के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो एक लड़की ने बड़े अच्छे से कपड़े पहने हुए हैं, बड़ी ब्यूटीफुल उसकी सराउंडिंग्स हैं, लेकिन वो खुश नहीं है या मैं कह सकती हूँ किसी लेवल पे उदास है। एक फ़न, मज़ा, मस्ती, एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म मिसिंग है और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे बहुत सारे Aries के लिए मुझे दिख रहा है कि कोई ख़ास मसला नहीं है, कोई ख़ास इशू नहीं है, इनफैक्ट सब कुछ बढ़िया है, लेकिन कोई भी चीज़ आपको वो हैप्पीनेस, वो जॉय नहीं दे पा रही है। आप चीज़ों में अपने आप को इतना इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, एक बोर्डम, एक मोनोटनस सी एनर्जीज आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई अपॉर्चुनिटी या कोई चीज़ आपने मिस कर दी, उसको लेकर आप सोच रहे हैं या फिर उसको लेकर आप परेशान हो रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पीछे आपने बहुत फन, मज़ा, मस्ती करा और होता है ना जब बहुत हम इंजॉय करते हैं उसके बाद एक वैक्यूम सा आता है। और देखिए जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कही, यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। ब्रॉडली स्पीकिंग कहीं सरफेस लेवल पे आप इतना इंजॉय करते हुए नहीं दिख रहे या फिर इमोशनली आप थोड़ा सा लो फील करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए डीपर लेवल के लिए इनर वॉइस का कार्ड कहीं बहुत ही एक कामिंग, बहुत ही एक रिलैक्सिंग एनर्जीज़ की बात करता है। हालांकि ये कार्ड भी चीज़ों से विड्रॉ करने की बात करता है, पैसिव एनर्जीज़ की बात करता है, लेकिन ये कार्ड थोड़ा सा ज़्यादा पॉजिटिव सेंस में चीज़ों से विड्रॉ करने की बात करता है। और दोनों कार्ड्स को कंबाइन करें तो सरफेस लेवल पे अगेन कुछ बोर्डम है, मोनोटनस एनर्जीज़ हैं या आप बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं, लेकिन मन ही मन एक पॉजिटिव टॉक हो सकता है कि आप कर रहे हैं या फिर आप पॉजिटिविटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। आप कैसे अपने आप को रिलैक्स करें, काम करें, आप उस पर फोकस कर रहे हैं और आप अपनी गट फीलिंग को फॉलो करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। आप अपनी इनर वॉइस को बहुत अहमियत या फिर प्रायोरिटी दे रहे हैं। और देखिए ऐसी ही एनर्जीज़ में इस वीक आप रहें भी। जो लोग अपनी इनर वॉइस को इग्नोर कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही क्लियर यहाँ पर मैसेज है कि इस वीक आपने अपनी इंट्यूशन को फॉलो करना है, उसको बिल्कुल भी नहीं आपने इग्नोर करना। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए लॉयल हार्ट का कार्ड है। तो देखिए ये कार्ड एकदम से कॉन्ट्ररी है आपके प्रोफेशनल फ्रंट की एनर्जीज़ के लिए। और यहाँ पे ये कार्ड कहता है कि आपके सर्कमस्टांसेस में लोग जो भी कर रहे हैं, सर्कमस्टांसेस जैसे भी हैं, आप you know honestly ही चीज़ों को डील करें, क्योंकि कितनी बारी होता है ना कोई हमारे साथ गलत करता है तो हमें लगता है कि अब हम भी वैसा ही करेंगे।
तो उन एनर्जीज़ में आपने नहीं जाना सबसे पहली बात, और खुद के साथ लॉयल आप रहें, क्योंकि देखिए मोस्ट ऑफ the times हम लोगों के साथ ऑनेस्ट होते हैं लेकिन खुद के साथ डिसऑनेस्ट होते हैं, खुद के साथ डिसलॉयल होते हैं। हम अपनी फीलिंग्स को नहीं एक्नॉलेज करते, हम अपनी इमोशंस को सप्रेस करते हैं, हम लोगों के बारे में, सोसाइटी के बारे में, रिलीजन के बारे में ज़्यादा सोचते हैं। तो देखिए इन सब चीज़ों के बारे में सोचना बहुत अच्छी बात है, आप ज़रूर सोचें, लेकिन इन the process आप अपने आप को ना इग्नोर करें या फिर आप अपने साथ डिसऑनेस्ट या फिर डिसलॉयल आप ना हों, इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैंसर साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।